नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करती हूँ अपने van upvan चैनल में और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। और हम सभी एक ऐसे plant की तलाश में रहते हैं जो एक बार लगा लिया तो सालों साल हमारे garden में बना रहे। और एक एक plant से हम चाहें तो कितने सारे plant बना सकते हैं। और हमारे नॉर्थ India में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वो है मौसम की। जब ठंड पड़ती है तो भी इतनी ज़्यादा ठंड पड़ती है कि हमें plant बचाना बहुत ही मुश्किल होता है और गर्मियों में तो उससे भी ज़्यादा मुश्किल होता है। अभी इतना ज़्यादा हाई टेम्परेचर है कि इंडोर रखे हुए भी plant झुलस रहे हैं, तो हमें बहुत ही मशक्क़त करनी पड़ती है अपने plant को बचाने के लिए। तो ऐसे ही एक हार्डी plant है जो सारे ही मौसमों को झेल लेता है, ये है peace Lily का plant. और ये चौबीस घंटा ऑक्सीजन देता रहता है और एयर प्यूरीफाई भी करता है, तो हवा को शुद्ध बनाता है ये। और तो ये plant बहुत अच्छा है, इसको लगाना बहुत अच्छा माना जाता है। हम अक्सर देखते हैं कि पब्लिक प्लेस में ये दिखता है, एयरपोर्ट पे, मॉल में और ऑफिसों में, क्योंकि ये एयर प्यूरीफाई करता है इसलिए इसे लोग बहुत पसंद करते हैं और हर जगह ये इसे लगाते हैं। तो ये बहुत अच्छा plant है और इसकी कई वैरायटी आती है। फूल तो ऐसे ही रहते हैं वाइट कलर के, लेकिन पत्तियां तरह तरह की रहती हैं, लंबी छोटी, डार्क ग्रीन, लाइट ग्रीन और वेरिकेटेड पत्तियां भी आती हैं जो बहुत सुंदर दिखती हैं। मेरे पास तो ये plant है और ये एक ही गमले में था, लेकिन इसका रूट बाउंड हो गया था तो मैंने मार्च में इसे रिपोर्ट कर दिया था। और देखिए शायद उसका ही रिजल्ट है रिपोर्टिंग करने का कि इतना जल्दी इसमें इतनी सारी कलियां आ गई हैं और नई नई पत्तियां भी आ रही हैं और फूल भी आ रहा है। तो हमें चेक करते रहना है कि अगर रूट बाउंड हो जाए तो इसको कुछ plant निकाल के अब दूसरे गमले में शिफ्ट कर देना है, जिससे ये अच्छे से चलता रहे। और ये नर्सरी में बहुत ही आराम से मिल जाता है और इसकी जड़ी जड़ें निकाल के डिवाइड करके हम चाहें तो कितने भी plant बना सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा plant है। और गमला के बारे में बात करें तो 10-12 इंच के गमले में इसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कोशिश करना है कि मिट्टी का गमला हो तो ज़्यादा अच्छा है और गमला वेल ड्रेन होना चाहिए, इस बात का हमें ख्याल रखना है। और मिट्टी बनाते समय हमें एक हिस्सा अपने garden की मिट्टी और एक हिस्सा गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या एक हिस्सा रेत मिला के इसकी मिट्टी बना सकते हैं। और हमें ऐसे एरिया में रखना है जहाँ इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट ब्राइट सनलाइट मिलती रहे। और नहीं तो ये मतलब ऐसी जगह पे भी रख सकते हैं, विंडो पे या बालकनी में, जो सुबह के एक दो घंटे डायरेक्ट सनलाइट भी मिले तो ये बहुत अच्छे से चलेगा। अगर बहुत डीप एरिया में कमरे में आप रख देंगे जहाँ बिल्कुल ही रोशनी ना हो तो ये plant ख़राब हो जाएगा, अच्छे से ग्रोथ नहीं करेगा और फूल भी नहीं आएगा। तो हमें इस बात का ख्याल रखना है कि अच्छे से ब्राइट सनलाइट इनडायरेक्ट इसे मिलती रहे। और पानी हमें बहुत बैलेंस में डालना है। ये ऐसा plant है कि ज़्यादा पानी, कम पानी से नहीं, ये ज़्यादा पानी से ख़राब हो जाता है। हमें पानी तभी देना है जब ऊपर की मिट्टी थोड़ी ड्राई हो जाए या इसकी पत्तियां थोड़ी लुढ़क सी जाएं, तो ही हमें पानी देना है। और ज़्यादा पानी देने से फिर ये इसकी जड़ें गलने लगेंगी और हमारा plant ख़राब हो जाएगा। तो इस बात का ख्याल रखें। और महीने में एक बार सीबी लिक्विड फर्टिलाइज़र का स्प्रे कर दें तो बहुत अच्छा रहेगा, या पंद्रह बीस दिनों में आठ दस दाने डीएपी के या एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट दे दें तो भी अच्छा चलेगा। और इसमें कोई पेस्ट का अटैक नहीं होता है। ये बहुत अच्छा plant है। लेकिन यदि आप अपने garden में स्प्रे कर रहे हैं सारे सभी plant पे, तो इस पर भी कर दीजिए नीम ऑयल एक लीटर पानी में आधा चम्मच डाल के, तो ये अच्छा बना रहेगा। और ये बहुत अच्छा plant है, इसे घर में ज़रूर लगाएं। और ये इसका जो ग्रोइंग पीरियड रहता है ये मार्च से लेके नवंबर तक रहता है, जिसमें ये बहुत अच्छा ग्रो करता है, फूल भी आते हैं और रेनी सीजन में तो बहुत अच्छा हो जाता है। जैसे मैंने ये मार्च में इसकी रिपोर्टिंग की है, ये दो तीन महीने बाद ये पूरा गमला plant से भर जाएगा, ये बहुत ही हेल्दी हो जाएगा। अभी थोड़ा सा ये कम हेल्दी है क्योंकि अभी एक डेढ़ महीना ही हो रहा है इसको रिपोर्टिंग किए हुए, फिर भी देखिए कितना अच्छे से फूल और पत्तियां सब नए नए आ रहे हैं। तो इसका ऐसे ख्याल रखना है हमें। और बहुत अच्छा plant है, इसे ज़रूर लगाएं। और यदि मेरा video पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी करिएगा। धन्यवाद।